भीमपुर नाम के गाव में लता नाम की एक चोटी सी लड़गी रहती थी। लता जब बहुत चोटी थी तब ही उसकी मा मर गई थी। इसलिए उसकी पिता ने दूसरी शादी की थी। और दूसरी पत्नी का नम प्रिया है। प्रिया लता को काफी परेशन करती थी। हमेशा उससे बरतन साफ करवाती थी, कपड़े साफ करवाती थी और घर के सारे काम उससे करवाती थी। लता चोटी होने की वज़ा से कुछ काम ठीक से नहीं कर पाती थी। इसलिए प्रिया उससे थोड़ी थोड़ी देर बाद अरे वाँ, ये गाय का बचरा कितना अच्छा है, इसे मैं अपने घर ले जाकर पाल लूँगी। ये कहते हुए, उस बचरे को अपने साथ लेकर जाती है लता, इतने में, प्रिया। ची-ची-ची, इसे कहां से उटा कर ले आई हो, जहां से भी लेकर आई हो, वहीं चोड़कर आओ उसे। ये बचरा बहुत अच्छा है मा, ये मुझे बहुत पसंद भी है, मुझे इसे रखने दो ना। इस घर में तुम्हें रखना ही बहुत बड़ी बात है, उपर से अब इस बचरे को भी संबालना होगा क्या? तुम्हें ये इतना पसंद है तो, तुम भी उसी के साथ चली जाओ, मेरा सरदर्द कम होगा। प्रिया की बाते सुनकर लटा काफी दुक्की होती है, उसके बाद वो उस बचडे को लेकर घर से बाहत चली जाती है, इतने में बहुत तेज बारिश होने लगती है, तब ही लटा और बचडा भीगने के बाद लटा हम ऐसे ही बारिश के पानी में भीगते रहेंगी तो तब ये खरब हो जाएगी, इसलिए तुम यहीं रुखो, मैं जाकर अपने लिए एक चट डुनकर आदी हूँ ये केते हुए उस बचरे को एक कोने तहरा कर लटा जाकर एक बड़े से पेड को देखती है और पेड को चिपका कर एक चोटा सा घर बनाने का सोचती है कुछ लक्रिया इकटा करके घर बनाती है और साथ ही उस चोटी से बचरे के लिए एक चोटा सा थबेला बनाती है और लटा वही पास वाले जंगल में से खुद के लिए और उस बचरे के लिए खाने का सामान लेकर आती थी ऐसे ही कुछ दिन बीदने के बाद एक दिन एक बहुती दुखी भुड़ा आदमी रोते हुए लटा की जोपड़ी की और आता हुआ नजर आता है उसे देखकर उसके पास भागती है लटा दादा जी आप इस समय यहाँ पर वो भी अकेले क्या कर रहे हो और क्यों रो रहे हो मेरी एक बेटी थी बेटा मैं अपने सब कुछ बेज़कर दुम दाम से उसकी शादी की थी अब मेरे पास ना रहने के लिए गर है ना ही काने के लिए काना है मदद के लिए मेरी बेटी के पास गया तो उसने मुझे डख्का मार कर वहाँ से निकाल दिया ऐसे काफी दुखी होकर लटा से कहता है तब लटा अयो दादा जी मैं वहाँ पर उस घर में ही रहती हूँ अगर आपको भुराना लगे तो आप भी मेरे साथ रह सकते हो ये क्या बेटा तुम्हारे माबाप नहीं है क्या मेरी मा बचपन में ही मार गई थी और मेरी दूसरी मा को मैं बिल्कुल भी पसंद नहीं हूँ ये कहते हुए सारी बात दादा जिसे कहती है टीक है बेटा मैं तुम्हारे साथ ही गर में रहूंगा ये कहते हुए दोनों घर में चले जाते हैं घर में जाने के बाद लटा उसके पास जो फल थे वो खाने के लिए दादा को देती है वहाँ पर घर में लता ना होने की वज़ा से घर के सारे काम करने में प्रिया को दिक्कत हो रही थी अरे इस लड़की को बिना वज़ा ही जाने दिया था अब घर के सारा काम मुझे ही करना पड़ रहे है उस लड़की को घर लेकर आना ही सही होगा वो बच्णा किसी भी खोने में रह लेगा ये सोचते हुए अगले दिन सुभा प्रिया लता को डूनते हुए निकलती है लता और दादा सडक पर चल रहे थे